धर्मा लाइप पर मैं हूँ आपकी साथ चेतना और वैदिक जियोतिश के सबसे ज्यादा लखी यानि की भागयवान ग्रह गुरु की उत्पत्ती के बारे में आज हम करेंगे बात देखिए गुरु यानि की भैस्पती कैसा ग्रह है जो कुंडली में किसी भी घर में स्थित हो ये बुरा प्रभाव नहीं देता काल पुरुष कुंडली में ये नौवे और बारवे घर का स्वामी यानि की धनु और मीन राशी का स्वामी है इस कारण ये ज्यान, सौभागय और मोक्ष का कारक होता है गुरु की उत्पत्य की कथा भी बहुती नवीन है गुरु को रिशिय अंगीरा का पुत्र माना जाता है रिशिय अंगीरा भी बहुती ज्यानी और वेद के प्रकांड पढ़ थे प्राचीन समय में रिशी अंगीरा ने अपनी पत्नी सुरूपा सहित वरत लिया सनत कुमारों के कहने पर उन्होंने एक दिव्य पुत्र पाने की आशा से एक वरत रखा वरत और पूजन करने के बाद उन्हें गुरू पुत्र रूप में मिले शुकर के पास संजीवनी विद्या थी जिससे वो मृत दैतियों को भी जीवन दे सकते थे उनके पुत्र कच ने बड़ी चितराई से संजीवनी विद्या को प्राप्त किया और उसके बाद गुरू ने अपने यगने से इस विद्या के प्रभाव को खतम कर दिया था इन्हें रिगवेद के एक पाठ का जनक भी कहा जाता है तो ये ती जोतिशानसार आपके लिए गुरू की कथा कैसे रगी मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखके जरूर बताईए और ऐसे और विद्योज के लिए देखते रहें धर्मा लाएं